Hello student, S N Professional Classes से मैं अहमद गुप्ता आज आपके लिए लेके आया हूँ b.ed first year का पेपर pedagogy of commerce, जो कि 2023 एग्जामिनेशन में पूछा गया है ccsu यूनिवर्सिटी में। तो चलिए देखते हैं स्टूडेंट कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं हाल फिलहाल में। सेक्शन ए, जिसमें आपको तीन क्वेश्चन करने होते हैं और प्रत्येक क्वेश्चन सो, सोलह नंबर का होता है। तो देखते हैं कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है इसके अंदर, ब्लूम द्वारा दिए गए अनुदेशनात्मक उद्देश्यों के वर्गीकरण का वर्णन करो। और दूसरा इसमें ऑप्शन दिया गया है, सूक्ष्म शिक्षण क्या है, वाणिज्य शिक्षण में व्याख्यान कौशल के घटकों की व्याख्या करें। दूसरा क्वेश्चन पूछा गया है, विषय वस्तु विश्लेषण क्या है, विषय वस्तु विश्लेषण के विभिन्न स्तरों या चरणों की व्याख्या कीजिए। और करके इसमें ऑप्शन दिया गया है, वाणिज्य शिक्षण में अलग वाणिज्य कक्ष की आवश्यकता एवं महत्व की व्याख्या कीजिए। फिर है third question, third number question पे आपसे लॉन्ग क्वेश्चन में पूछा गया है, मापन और मूल्यांकन क्या है, वाणिज्य के छात्रों के विश्वसनीय मूल्यांकन की विधि कौन सी है, उसकी व्याख्या कीजिए। और इसमें चॉइस में आपको क्वेश्चन दिया गया है, वाणिज्य शिक्षक की व्यावसायिक योग्यताएँ और क्षमताएँ क्या होनी चाहिए, उनकी व्याख्या कीजिए। तो ये तो थे students long question section A में पूछे गए हैं। अब सेक्शन बी में कुछ सेक्शन बी में देखते हैं कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो सेक्शन बी में सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, उद्देश्यों को व्यवहारिक रूप में लिखने की आवश्यकता क्या है, संक्षेप में इसकी व्याख्या कीजिए। दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, दृश्य श्रव्य सामग्रियों का चयन करते समय कौन सी सावधानियां लेनी चाहिए। फिर आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, वाणिज्य विषय की पाठ्यपुस्तक के चयन का आधार क्या होना चाहिए। फिर इसके बाद नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया है वो है, पाठ्यक्रम को प्रभावित करने वाले कारकों की व्याख्या कीजिए। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, अच्छी इकाई योजना की विशेषताएं क्या हैं, उनका वर्णन कीजिए। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, वस्तुनिष्ठ परीक्षण की क्या विशेषताएं हैं, संक्षिप्त व्याख्या दीजिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, उपलब्धि परीक्षण के क्या उद्देश्य होते हैं, संक्षिप्त में व्याख्या कीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है आपसे स्टूडेंट्स, वाणिज्य शिक्षण में प्रस्तावना कौशल की क्या उपयोगिता एवं महत्व है, उनका वर्णन कीजिए। अब सेक्शन सी, जिसमें आपको आठ क्वेश्चन करने होते हैं, देखते हैं इनमें कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं। दस क्वेश्चन, जिसमें से आपको आठ करने होते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, उपलब्धि परीक्षण के निर्माण के चरणों का उल्लेख कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, डब्ल्यू टी ओ विश्व व्यापार संगठन का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है। ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, पाठ्यक्रम तथा पाठ्य विवरण में अंतर कीजिए। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया है वो है भाषण विधि प्रयोग के लिए तीन सुझाव दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया एक अच्छे परीक्षण की चार विशेषताएं लिखिए। फिर इसके बाद आपसे क्वेश्चन पूछा गया है स्टूडेंट्स, वाणिज्य पुस्तकालय हेतु चार आवश्यक वस्तुओं के नाम लिखिए। और उसके बाद आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है वाणिज्य के वर्तमान पाठ्यक्रम के दोषों को दूर करने के लिए चार सुझाव दीजिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है वाणिज्य विषय के शिक्षक की चार विशेषताएं लिखिए। और इसके बाद आपसे नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया है स्टूडेंट्स वो है ब्लूम वर्गीकरण के आधार पर संज्ञानात्मक उद्देश्य के प्रथम तीन वर्गीकरण लिखिए। और इसके बाद जो आपसे क्वेश्चन पूछा गया है वो है वेबिनार और सेमिनार के मध्य दो भेद लिखिए। वेबिनार और सेमिनार के मध्य दो भेद लिखिए। तो स्टूडेंट्स ये था मई 2023 में पूछा गया आपका b.ed first ईयर का pedagogy of commerce का पेपर। previous year paper को देखने का मेन मोटिव ये होता है कि एक आपको अंदाज़ा मिल जाता है कि किस प्रकार के क्वेश्चन पूछे गए हैं एग्जाम में और कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जहां से दोबारा क्वेश्चन रिपीट होने की संभावना है। इसी प्रकार के अपडेट प्राप्त करने के लिए चैनल से जुड़िए। मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेक्शन में, तब तक के लिए bye bye student and best of luck for your exam.